तो हेलो गाइस, कैसे हैं आप सभी लोग, स्वागत है एक और न्यू गेम प्ले में। और आज हम दोबारा से खेलने जा रहे हैं last day rules survival. तो गाइस पिछले वीडियो में मैंने आप सभी को बोला था कि मैं और ज़्यादा रूम करूंगा इस सर्वर में, ताकि अपने पास में एआर गन की कोई कमी ना रहे, क्योंकि एआर गन अभी आई है, ठीक है, पहले तो आई नहीं थी। तो एस के भी थोड़ी बहुत एआर गन लेकर आया है। बाकी उसने ये कहा था कि तुम लोग भी रूम करो ताकि ज़्यादा से ज़्यादा अपने पास में एआर गन हो जाए। तो अभी इसीलिए बस मैं आके बैठ चुका हूँ रूम में वापस से, और 60 सेकंड में लूट स्पॉन हो ही जाती है, तो बस जल्दी से अभी लूट हो जाएगी अपने पास में। गाइस यार मैं एक बात गलत बता दिया था आप सभी को, इस सर्वर में है ना 60 सेकंड पे लूट स्पॉन नहीं होती है, 100 सेकंड में होती है, ठीक है। मैं भूल गया था यार, बाद में मैंने इस सर्वर की डिटेल में देखा तो पता चला कि यार 100 सेकंड में है, क्योंकि मुझे ऐसा लग रहा था कि यार लूट थोड़ी देर में स्पॉन हो रही है, तो इसलिए फिर मैंने पता किया, तो पता करने के बाद में सब कुछ जानकारी हुई मुझे। चलो यार सप्लाई चेस्ट तोड़ने की ज़रूरत तो नहीं, लेकिन फिर वो बीच में रह जाएंगे ना, इसलिए मैं उन्हें भी तोड़ रहा हूँ। और जो सारा कचरा है वो मैं यहाँ पे निकाल दे रहा हूँ, ठीक है, क्योंकि यार देखो ऐसे तो बैग ही फुल हो जाएगा, और ये कचरा मैं ले जाके अपने मतलब लार्ज स्टोरेज में रखूँगा तो अपने पास में इतनी ज़्यादा जगह नहीं है अपने घर में लार्ज स्टोरेज लगाने की, तो इसलिए कचरा कचरा फेंक दूंगा, बाकी काम की लूट रख लूँगा। और स्टील तो हमने बनाई ली थी, तो इसलिए अब फालतू की लूट की ज़रूरत नहीं है। S M G S M G सब कुछ फेंक दूंगा, शॉर्ट गन से लेकर, ठीक है। सिर्फ अब हमें एआर गन की ज़रूरत है। अगर बॉम्ब मिले रूम से थोड़े बहुत तो उनको ज़रूर मैं बैग में रख लूँगा, क्योंकि वो तो रेड में काम आ जाएंगे यार। सी फोर मिल चुका है वैसे मुझे, देख लो आप लोग। अब अपने पास में सी फोर की रेसिपी तो बन चुकी है, लेकिन फिर भी सी फोर यार मतलब फ़ायदे का सौदा है ना, तो रखूँगा ना मैं बैग में, फेंकूँगा थोड़ी इसको। स्टील आर्मर का हेड भी मिल चुका है मुझे फ़िलहाल, और ये पानी की बोतल फेंक देता हूँ मैं। और क्या है यार फालतू की लूट, चलो बाद में देखेंगे, पहले लूट स्पॉन हो जाने देते हैं। तो गाइस यार देखो अपने पास में अच्छी खासी एआर गन हो गई थी, पूरा एक लार्ज स्टोरेज हमने फुल कर दिया था एआर गन का, ठीक है। और राइफल बैरल अब भी अपने पास में रखे हुए, ठीक है। राइफल बैरल से हमने एक भी गन नहीं बनाई है, वो तो वैसे के वैसे ही रखे हुए हैं, क्योंकि रूम से हमें इतनी सारी गन मिल गई, इतनी मेहनत की हम लोगों ने। और फिर उसके बाद 100 सेकंड पे रूम है, तो इसलिए जल्दी जल्दी लूट स्पॉन होती है, तो गन भी हो गई अपने पास में। अब देखो हमने बॉम्ब बना लिए हैं, क्योंकि हमने सल्फ़र मेल्ट करने के लिए लगा रखी थी फर्नेस में, चारकोल लगा रखा था, तो पूरी तरह से रेडी है अब हम लोग रेड करने के लिए, ठीक है। तो सबसे पहले हमने एक बेस ये देखा था, इस सर्वर में बेस कमी है, ठीक है, 3-4 बेस है, फिर पूरा सर्वर वाइप हो जाएगा। तो इसलिए हमने सोचा कि सबसे पहले इस बेस को रेड करते हैं, क्योंकि सबसे ज़्यादा अपग्रेड हमें यही बेस दिख रहा था। बाकी और जो बेस है ना वो स्टोन से अपग्रेड है, तो उनको हम लोग बाद में भी रेड कर सकते हैं। सबसे पहले इसका नंबर लेते हैं। ये सोलो बंदे का बेस था, तो एक बंदे का नाम आ रहा था। और मैं बता दूं आप सभी को, ये बंदा है ना पिछले सर्वर में भी खेल रहा था, जो हमने सोशल सर्वर खेला था ना पिछला, जिसमें हमने काफ़ी सारी रेड की थी और बेच ली थी। तो ये बंदा उस सर्वर में भी बेस बना रखा था, और हमने मतलब इसका बेस Online Raid किया था, आप सभी को याद होगा, रिसर्च सेंटर की तरफ में इसका बेस था। तो ये उसी बंदे का बेस है, ठीक है। तो इसका बेस रेड करेंगे अब हम लोग। अब मैं आपको जानकारी के लिए बता दूं कि अभी भी वो बंदा ऑनलाइन है, ठीक है। मैंने अभी देखा है। तो हम लोगों ने पहले यहाँ पे टावर बनाया है, टावर को अपग्रेड किया है आयरन से, और अब हम जाके रेड स्टार्ट करेंगे इस बेस पर, ठीक है। वैसे उस बंदे की पीवीपी है ना इतनी भी हल्की नहीं है, ठीक ठाक है, ठीक है। तो हम दो बंदे आए हैं इस बेस पे रेड करने के लिए, एस के और मैं। बाकी हमारे जो टीममेट है वो ऑफलाइन है अभी। अब क्या है उनका इंतज़ार करते हैं ना, तो फिर उसके बाद टाइम ज़्यादा निकल जाता है यार, और हो सकता था हमारे बेस पे रेड हो जाती, तो इसलिए हमने सोचा कि यार अभी रेड कर देते हैं। तो गाइस यार देखो, मैं एक बात बताऊं, इस बेस पे आपको शायद ही दिखाई दे रहा हो क्योंकि रात का सीन है, लेकिन इस बेस के आसपास में मतलब इस बेस पे काफ़ी सारी कैनन लगी हुई है, ठीक है। तो पास में जाना इस बेस के थोड़ा डिफिकल्ट है, बट हम जाने की कोशिश ज़रूर करेंगे। तो गाइस देखा आप लोगों ने, मतलब मैं थोड़ा सा आगे बढ़ा और मेरी हेल्थ कितनी कम हो गई। तो मतलब कैनन में इस बंदे ने अच्छी खासी एमओ भर रखी है। पिछले सर्वर में भी इसके पास में इसने मतलब काफ़ी सारी कैनन लगा रखी थी, टूरेट लगा रखे थे। तो एस के कुछ ज़्यादा ही पास में चला गया बॉम्ब लगाने के लिए, इसी वजह से वो कैनन से किल हो गया। लेकिन उसने यह है कि बॉम्ब ज़रूर लगा दिए है बेस पर। बट इस तरह से यार काम नहीं चलेगा, अगर हमें रेड करनी है ना तो कुछ ना कुछ तरीका देखना पड़ेगा। अब मैं जंप कर करके यही देख रहा हूँ कि किस तरफ से रेड की जाए ताकि कैनन का लफड़ा ना रहे यार। अभी क्या है अपने पास में बजूका नहीं है यार, बजूका होती ना तो कैनन को हम लोग तोड़ देते। मैं पहले तो अपनी यार हेल्थ फुल कर लेता हूँ। वैसे जो बंदा इस बेस का ऑनलाइन है ना वो अभी तक बाहर नहीं आया है गाइस यार। मतलब मैं सोच रहा हूँ कि यार बाहर आएगा आएगा, लेकिन वो आ नहीं रहा है क्योंकि उसको ये लग रहा होगा शायद कि उसका बेस है ना कैनन ही बचा लेगी यार, हम दोनों से उसके बेस पे रेड नहीं होगी, वो ये सोच रहा होगा। बट हम रेड करके ही जाएंगे यार। इधर की साइड में ये बंदा अलग से शायद शूटिंग एरिया बना रहा था, तो इधर की साइड से रेड हो सकती है यार। तो मैंने अभी एसके को बोल दिया है कि फालतू में आगे की साइड से रेड करने की ट्राई करके हम परेशान हो रहे हैं, इधर की साइड आओ और इधर की साइड से जाने का रास्ता मिल जाएगा, बॉम्ब लगाने का रास्ता मिल जाएगा। तो अभी देख लो एसके इधर की साइड में आ चुका है और कैनन उस पर चल भी नहीं रही है क्योंकि वो बिल्कुल दीवार के मतलब वाल के बिल्कुल टच में खड़ा हुआ है। चलो तो अभी यहाँ से बॉम्ब लग जाएंगे यार, मैंने सही दिमाग लगाया यार। अब देखो कैनन भी हम पे नहीं चल रही है। अब बस नीचे से ये बेस ड्रिल हो जाएगा और उसके बाद में इसकी टीसी मिल गई तो समझ लो कैनन भी अपनी हो जाएगी, फिर तो पूरा बेस हम तोड़ ही देंगे यार, कैनन क्या रखेंगे हम लोग। अब गाइस देखो आज का वीडियो स्पेशल है रेड का, ठीक है। तो इसलिए अगर अभी तक का वीडियो आप सभी को पसंद आया हो तो वीडियो को यार लाइक कर दो यार, देखो भूलो मत यार, लाइक कर दो, ठीक है। सभी भाई लोग जितने भी भाई लोग देख रहे हैं लाइक कर दो यार जल्दी से। और अगर कोई भाई अभी भी ऐसा है जिसने अभी तक भी हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है और वो वीडियो देखता है हमेशा, तो यार सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि हम अच्छे खासे मतलब बढ़िया मेहनत करके वीडियो लाते हैं यार आप सभी के लिए। चलो तो गाइस अब थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कितनी वाल टूटी है इसकी। ओके तो यहाँ पे आयरन की वाल आ चुकी है, हेडमेड मेरे पास में है, मेरे पास में वैसे सी फोर भी है, मैं चाहता तो सी फोर लगा लेता बट मैंने नहीं लगाए। अब मैं लगाऊंगा बॉम्ब। ओके तो यहाँ पे ये वाल शायद टूट जाएगी इस बार, नहीं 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 टूटी, खैर कोई बात नहीं, हम और बॉम्ब लगा देते हैं यार। ग्लिच थोड़ी हो रहे गाइस बॉम्ब, नहीं यार ग्लिच तो नहीं हो रहे, ऐसा लग रहा था मुझे ग्लिच हो जाएंगे लेकिन नहीं हुआ। तो यहाँ से आयरन की वाल टूट चुकी है और अब स्टील की वाल आ चुकी है। मैं सोच रहा हूँ कहाँ पे बॉम्ब लगाया जाए एक बार, मतलब अगर क्या है कि एस के फिर उसके बाद नाराज़ हो जाएगा क्योंकि अगर गलत जगह बॉम्ब लगा दिए तो। मैं क्या ज़्यादा सोचता नहीं हूँ बॉम्ब लगाने में, वाल ही तो तोड़नी है, लेकिन वो बोल रहा था कि इधर की साइड से तोड़ो उधर की साइड से नहीं। चलो तो यार इधर की साइड में सी फोर लगा दिए है। तो ओके यार गाइस आगे की साइड में कैनन आ गई थी यार, मतलब मैं वहीं पे खड़ा रहा ना, थोड़ा सा मैं लेट हो गया तो इसलिए मैं नॉक हो गया। लेकिन अभी एस के मुझे रिवाइव दे देगा, उसके बाद में चलते हैं बेस के अंदर। यार बजुका होती है ना तो ज़्यादा सही रहता गाइस। अब क्या है, हमें कैनन है ना बॉम्ब से तोड़नी पड़ेगी। एक बार देखते हैं क्या जुगाड़ करते हैं हम लोग। मैं अपनी हेल्थ बढ़ा लेता हूँ पहले तो। तो अभी एस के बॉम्ब लगाने की सोच रहा है अंदर की साइड में, लेकिन क्या है कि अभी ट्रिक हो नहीं पा रही है यार। अगर एक बार बॉम्ब लग गए ना, ओके चलो यार लग गए बॉम्ब। मुझे यहाँ से ठीक से थोड़ा दिखाई भी तो नहीं दे रहा, ज़्यादा दूर का मामला है ना। तो कैनन अभी तक नहीं टूटी है। तो गाइस देखो, अगर आप सभी के सामने भी कभी इस तरह की दिक्कत आ जाए कि मतलब आपके पास में बजूका ना हो और सामने कैनन लगी हुई है और उसको आप तोड़ना चाहते हो, तो उसके पास में आप लोग बॉम्ब लगा दिया करो। मतलब जिस बेसल पे वो लगी हुई हो वहाँ पे बॉम्ब लगा देना तो कैनन टूट जाएगी, ठीक है। कैनन भी टूट जाएगी, बेसल तो मुश्किल ही टूटेगी यार, बेसल इतनी जल्दी नहीं टूटती, कैनन ही टूट जाएगी। चलो तो अभी कैनन टूट चुकी है, बॉम्ब लगा दिए थे ना हमने, दो दो डीप रिफाइनिंग लगी हुई है गाइस, एक बार चेक तो करें। ओके तो चलो इसमें फ्यूल मिल गया है अच्छा खासा, ये खाली है, इसमें कुछ भी नहीं मिला। मैंने सोचा था यार टाइटेनियम मिल जाएगी, या यहाँ पे रही कैबिनेट गाइस, मिल गई स्पेस की कैबिनेट में। जल्दी से हेडमेट लगा के तोड़ देता हूँ, सिंपल ऑयल बॉम्ब लगाने का लफड़ा कौन करेगा। तो अभी जो अपना टीममेट है वो भी ऑनलाइन आ गया था, तो हमने उसको बता दिया था कि आ जाओ जल्दी से, हम लोग रेड कर रहे हैं। अब वैसे इसको ध्यान नहीं रहा यार, मैं कैबिनेट पे बॉम्ब लगा रखा था। चलो मैं रिवाइव दे देता हूँ अपने टीममेट को अभी। और एस के बेस को तोड़ना स्टार्ट कर चुका है। यहाँ की लूट हम लोग अभी देखेंगे यार क्या क्या मिला है यहाँ पे। तो यहाँ पे लार्ज स्टोरेज रखे हुए हैं, मैं एक बार ओपन करके देखता हूँ। काफ़ी सारी एआर गन रखी हुई है। अब अपने पास में एआर गन की भी कमी नहीं रहेगी। वैसे तो पहले ही कमी नहीं थी क्योंकि हमने यार मतलब काफ़ी सारी एआर गन ली थी रूम से, लेकिन अब तो और ज़्यादा मिल गई हमें लूट। तो ये लार्ज स्टोरेज पूरी तरह से खाली कर दिया है। ये वाला भी देख लेता हूँ मैं, यहाँ पे तो कुछ भी खास नहीं है इस वाले लार्ज स्टोरेज में तो। तो ये है लास्ट लार्ज स्टोरेज, इसको भी चेक कर लेता हूँ मैं। यहाँ पे एसएमजी और शॉटगन है जो हमने रूम में ही फेंक दी थी, तो इसलिए एसएमजी शॉटगन तो हमें लेनी नहीं है। यार मुझे टर्फ भी नहीं दिया इसने, मैं बोलता हूँ एक बार टर्फ देने के लिए, उसके बाद मैं ये बेस मैं भी तोड़ूंगा यार गाइस, ठीक है। डीप रिफाइनिंग मैंने वैसे पहले चेक कर ही ली थी यार। अब एस के मुझे टर्फ देगा, उसके बाद में इस बेस को हम लोग तोड़ेंगे।
चलो तो टर्फ मिल चुका है, अब मैं तोड़ना स्टार्ट कर देता हूँ इस बेस को। अब बाकी लूट है ना इस बेस को तोड़ने के बाद में ही उठाएंगे। वैसे यार दोस्तों मुझे ना इस बेस में अभी तक बॉम्ब नहीं मिले है यार, और वो क्यों नहीं मिले मुझे पता नहीं चल रहा। देखो अगर इस बेस का बंदा जो सोलो खेल रहा है अगर वो बॉम्ब लेके भागता तो बात समझ में आती, लेकिन वो बंदा अंदर ऑफलाइन पड़ा था, हमारे सामने किल हुआ है, तो फिर उसके बाद तो बॉम्ब मिलने चाहिए, बट बॉम्ब मिले नहीं यार। तो गाइस मुझे लग रहा है कि इसने ना बॉम्ब बनाए नहीं है यार शायद। चलो तो ये तो बाहर का तो फालतू बना हुआ है, इधर की साइड से बेस तोड़ता हूँ यार मैं। पहले तो वाल वाल तोड़ते हैं, क्या पता बीच में कोई छुपी हुई लूट मिल जाए। इधर की साइड में फर्नस लगे हुए थे इसके, ओके फर्नस भी तोड़ देता हूँ मैं, पता नहीं कुछ सल्फर वल्फर मिल जाए यार। काफ़ी सारे फर्नस लगा रखे हैं इस बंदे ने यार, वाह। तो आधे से ज़्यादा बेस एस के ने तोड़ दिया है इधर की साइड से। और मैं अब एक बार यार लूट चेक कर लेता हूँ। यहाँ पे कुछ कार्ड पड़े हुए यार, लॉन्चर पड़ा हुआ है, लॉन्चर तो ओके चलो ले लेता हूँ यार मैं, क्या पता बचूका बनाने में काम आ जाए लॉन्चर, तो इसलिए रहनी चाहिए हर चीज़ यार अपने पास में। प्लेट ले लेता हूँ और चेचिस ले लिया मैंने, हेलीकॉप्टर चेचिस भी ले लिया। आगे जाके हम लोग है ना हेलीकॉप्टर बनाएंगे जब ये सर्वर वाइप हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि अपना जो टीममेट है ना उसके पास में हेलीकॉप्टर भी है, तो इसलिए आगे जाके हेलीकॉप्टर से ही हम लोग पूरे मैप में घूमेंगे यार इधर से इधर। अब यार बस एक बार सर्वर वाइप हो जाए ना, उसके बाद में तो ये समझ लो अपने ही राज आ जाएगा इस सर्वर पे। तो फिर हम हेलीकॉप्टर बना के और घूमते फिरेंगे हर जगह। कोई भी नया बेस बनेगा तो उसको रेड भी कर देंगे। यहाँ पे यार कैबिनेट की लूट पड़ी हुई थी, एसके ने उठाई नहीं यार। वैसे मुझे याद आया यार, गलती एसके की नहीं है, क्योंकि कैबिनेट मैंने तोड़ी थी और मैं कैबिनेट तोड़ के उसकी लूट उठाया ही नहीं यार। चलो खैर कोई बात नहीं, अब तो मैंने लूट ले ली है। और अब यहाँ पे ऊजी पड़ी हुई है और बाकी और क्या है यार, अब फालतू की लूट रह गई है, इस लूट को रहने देता हूँ यार। तो अब मैं गाइस आप सभी को जो मेरे बैग में लूट आई है वो दिखा देता हूँ एक बार, ताकि आप लोगों को पता चल जाए कि कितनी खास लूट मिली है। देखो अच्छी खासी मुझे स्टील मिल गई है, तो इसलिए अब यहाँ पे जो हमने टावर बनाया था इस टावर में से सारी लूट ले लेता हूँ मैं, और इस लूट को लेकर चलते हैं हम लोग हमारे मेन बेस पर। ओके तो गाइस यार देखो मेन बेस पे हमने हमारी सारी लूट रख दी और उसके बाद में हम लोग आ गए। यहाँ पे हमें पता था एक और बेस बना हुआ है जो कि स्टोन से अपग्रेड है, तो इसको भी रेड करना ज़रूरी था, नहीं तो फिर उसके बाद जो बंदा ज़्यादा बड़ा हो जाएगा वो हमारे बेस पे रेड कर देगा। इसीलिए हम लोगों ने सोचा कि अब इस पर भी रेड कर देते हैं। ये दो बेस तो हमें पता चल चुके थे, बाकी और जो भी बेस होगा मैप में वो अब हम इस बेस को रेड करने के बाद में देखेंगे, ठीक है। वैसे ये मान लो आधा सर्वर है ना वो वाइप हो चुका है, क्योंकि जो मतलब हमने मतलब घूम के देखा ना पूरे मैप में, हमें ये दो ही बेस मिले अभी तक। तो कार से देखा था वैसे हमने, हेलीकॉप्टर से नहीं देखा अभी तक, तो हेलीकॉप्टर से भी देख लेंगे एक बार घूम के बाद में। तो गाइस यार देखो जब हम लोग इस बेस पे रेड कर रहे थे ना, तो इस बेस के बंदे ऑनलाइन थे, लगभग तीन बंदे, ठीक है। तो मतलब हम लोग उनको किल कर रहे थे और लगातार रेड भी कर रहे थे हम लोग। जैसे कि आप लोग देख सकते हो इसके बॉम्ब लगा रहा है और हम दोनों कवर दे रहे हैं, मैं और मेरा टीममेट। तो इस बंदे को भी हमने किल कर दिया है।
और यहाँ से इसके पास से थोड़ी सी लूट भी मिली है। अब मैंने इस बंदे को यार अभी किल करते टाइम है ना नाम नहीं देखा है, ठीक है, नाम पे ध्यान नहीं दिया है क्योंकि अभी मैं ये देख रहा था कि अपनी रेड पूरी तरह से कंप्लीट हो जाए। तो गाइस देखो अभी स्टोन की वाल तो टूट चुकी है और इन बंदों की जो लूट है वो अंडरग्राउंड है, मतलब नीचे की साइड में है इस बेस में लूट। तो नीचे की साइड में देखते हैं, अभी बंदा फिर से आया था शायद और मेरे टीममेट ने उसे किल कर दिया है यार गाइस। अब मैं एक बार ऊपर जाने की ट्राई करता हूँ यार, देखे चला जाऊँ तो। हाँ यार चलो मैं ऊपर आ चुका हूँ और काफ़ी ज़्यादा रेड कंप्लीट हो चुकी है यार। सारी लूट तो जो भी लार्ज स्टोरेज वुड स्टोरेज थे वो तो टूट चुके हैं यार। यहाँ पे मुझे लग रहा है कि कैबिनेट यहाँ पर ही होगी, एक बार देखते हैं इधर साइड से। हाँ तो यार गाइस देखो कैबिनेट भी मिल गई है। अब जब हम इस बेस को पूरी तरह से तोड़ चुके थे, ठीक है, अभी तक हमने तोड़ा नहीं है, लेकिन जब हम लोग इस बेस को तोड़ चुके थे उसके बाद में मुझे प्राइवेट में मैसेज दिखाई दिया। तो वो मतलब एक तरह से मेरे दोस्त का ही मैसेज था, उसने बोला कि भाई आपने हमारा ही बेस रेड किया है अभी अभी, आपने ये क्या कर दिया। तब जाके मुझे पता चला कि मैंने जिस बंदे को किल किया था अभी थोड़ी देर पहले, मैंने मतलब अपना वीडियो थोड़ा देखा तो उसके बाद में मुझे पता चला कि ये मतलब मेरा दोस्त ही था और इंडियन ही बंदा था। लेकिन यार मतलब हमें रेड करते टाइम मैंने नाम पे ध्यान नहीं दिया, हम रेड करते रहे और रेड कंप्लीट हुई। उसके बाद में जाके ध्यान आया कि हाँ यार अब रेड कंप्लीट हुई है, मैसेज अब देखते हैं। तो यार मतलब गलती हुई वैसे तो, लेकिन क्या है कि एक सर्वर में अगर खेलते हैं तो फिर उसके बाद ये चक्कर ज़रूर पड़ जाता है यार। तो अब मैंने इन सभी बंदों का जिनका बेस रेड किया है अभी यहाँ पे स्टोन वाला, इनको ये बोल दिया है कि आप सब मेरे साथ ही खेलो, हमारे पास में सारी लूट है और सर्वर वाइप होगा तो हम लोग बेच आपस में बांट लेंगे, ठीक है गाइस। तो बस आज के लिए इतना ही। अगर आज का ये वीडियो आप सभी को पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए। इस वीडियो पे 300 लाइक का एम बोर्ड लगा रहा हूँ मैं। साथ ही साथ जिन लोगों ने अभी तक भी हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से यार गाइस सब्सक्राइब कर लीजिए। हम मिलेंगे एक और न्यू गेम प्ले में, तब तक के लिए गुड बाय।